नमस्कार, मैं हूं अंजलि, आप देख रहे हैं next9life। आज की इस रिपोर्ट में बात करने वाले हैं एक बार फिर से उत्तर प्रदेश के बारे में। उत्तर प्रदेश में बात करेंगे हाल फिलहाल में सीतापुर जेल से रिहा हुए आज़म खान के बारे में। आज़म खान जो कि सपा पार्टी से इतने नाराज थे कि जेल के अंदर से ही सपा पार्टी की निंदा कर रहे थे, भावुक होते नजर आ रहे थे। वही आज़म खान जो सपा पार्टी की निंदा कर रहे थे, सपा पार्टी से नाराज चल रहे थे, आज जब जेल से बाहर आए हैं तो समाजवादी पार्टी में ही अपना नेतृत्व कर रहे हैं। वहीं बात करें हाल फिलहाल में एक जून को आज़म खान अपनी हेल्थ इश्यूज की वजह से सर गंगाराम अस्पताल में भर्ती हैं। वहीं पर यह एक्सपेक्टेड था कि शिवपाल यादव उनसे मिलने आएंगे। वहां अगर शिवपाल यादव की बात करें तो शिवपाल यादव इस चीज पर थे कि कहीं ना कहीं अगर आज़म खान जेल से बाहर आते हैं तो वो उनका साथ देंगे, लेकिन इसके विपरीत चाल चलते नजर आए आज़म खान और शिवपाल यादव, जो कि उनको जेल से रिहाई के टाइम भी उनके साथ थे, उनकी तरफ ना बढ़कर उनका झुकाव फिर से अखिलेश यादव की तरफ हुआ। अखिलेश यादव जो कि उनसे जेल की रिहाई, जेल से रिहाई पर भी नहीं मिलने गए, आज वो यहाँ पर फिर से अखिलेश यादव का हाथ थाम रहे हैं। उसी अखिलेश यादव का हाथ थाम रहे हैं कि जब वो जेल में बंद थे एक बार भी अखिलेश यादव उनसे मिलने नहीं गए, उनकी रिहाई की अपील यहां पर नहीं करते नजर आए। और आज यहां पर इनके बीच जो नाराजगी चल रही थी, मनमुटाव चल रही थी, कहीं ना कहीं जब आज़म खान आज अस्पताल में भर्ती हैं तो यहां पर अखिलेश की तरफ से उन्हें बड़ा तोहफा मिलने के चांसेस नजर आ रहे हैं, क्योंकि अखिलेश यादव उनसे मिलने जाते हैं, आपसी मनमुटावों को सुलझाते हैं और कहीं ना कहीं उनसे बैठकर कई घंटों तक बातचीत भी करते हैं, जिससे अब लगता है कि लोकसभा चुनाव में रामपुर से सपा प्रत्याशी की सीट कहीं ना कहीं आज़म खान के नाम हो सकती है। कहीं ना कहीं आज़म खान इस चीज पर मुहर लगाते नजर आ रहे हैं। उनका कहना है कि यहाँ पर जिस तरह से उन्होंने बैठक करी है अखिलेश यादव के साथ अस्पताल के अंदर ही, और जिस तरीके से चुनाव करीब है, तो कहीं ना कहीं अखिलेश यादव को भी आज़म खान की जरूरत है। आज़म खान की जरूरत है, मुस्लिम वोट बैंक की जरूरत है, क्योंकि उत्तर प्रदेश से ज्यादातर वोट्स मुस्लिम वोट बैंक के आज़म खान को ही जाते हैं। और तो और जब वो जेल में थे तब भी उन्होंने सपा पार्टी के लिए चुनाव लड़े थे और वो वहां से भी जीतते नजर आए थे। तो ऐसे में अखिलेश यादव आज़म खान को खोना नहीं चाहते हैं। उन्होंने अपर्णा यादव को खोया, शिवपाल यादव को खोया। शिवपाल यादव का भी वोट बैंक काफी तगड़ा है, लेकिन शिवपाल यादव से भी वो नाराजगी के चलते बातचीत नहीं कर रहे हैं। तो वहीं शिवपाल यादव भी अभी कोई सपा पार्टी में दोबारा से जाने की या फिर अखिलेश यादव से चीजों को सुलटाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। ऐसे में आज़म खान से उम्मीद लगाए बैठे हैं अखिलेश यादव की कहीं ना कहीं आज़म खान डूबती समाजवादी पार्टी की नैया को पार लगा सकते हैं, जिस वजह से वो उनसे अस्पताल में बातचीत करने भी जा रहे हैं। और कहीं ना कहीं आज़म खान को भी ये पूर्ण भरोसा है कि कहीं ना कहीं उन्हें बड़ा तोहफा अखिलेश यादव से चुनाव से पहले मिल सकता है और इसी चीज पे यहाँ पर अखिलेश यादव बातचीत करने पहुंचते हैं और अब जल्द से जल्द वो कोई ना कोई फैसला लेते जरूर नजर आएंगे। तो आपको एक खास रिपोर्ट कैसी लगी कॉमेंट बॉक्स पर जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।